So a very good evening afternoon to everyone. आइए चर्चा करते हैं Day light robbery tax पर। Day light robbery मतलब दिन दहाड़े डकैती। दिन दहाड़े डकैती अभी मैं एक चीज़ पढ़ रहा था फेसबुक में, इन्होंने लिखा है कि विलियम थ्री ने एक टैक्स लगा दिया nineteen one six nine six में। इन्होंने एक टैक्स लगाया कि साहब जो भी जिसके घर में खिड़कियाँ छः से अधिक खिड़कियाँ उसके ऊपर एक Day light robbery tax लगा, Day light robbery tax लगा दो। उसका नाम Day light robbery tax रख दिया इन्होंने। ये मतलब अगर आपके घर में ज़्यादा खिड़कियाँ हैं तो मेरे ख्याल से इंग्लैंड की बात होगी, तो आपकी खिड़कियाँ ज़्यादा हैं तो आप ज़्यादा सनलाइट खा रहे हो तो इनके ऊपर टैक्स लगा दो इस चीज़ में। तो लोगों ने क्या किया, छः खिड़कियाँ के अलावा बाकी खिड़कियाँ बंद कर दी। इसका क्या मतलब है? <clears throat> मैं तो कहता हूँ खिड़कियों से हवा भी आती है, लेकिन इंग्लैंड में ठंडा था तो मेरे ख्याल से लोग खिड़कियों से धूप ही लेते होंगे, <clears throat> इसलिए उन्होंने Day light robbery tax नहीं तो डे एयर रॉबरी टैक्स भी लगा सकते थे वो, ठीक है। अगर इंडिया में होता तो वो डे एयर रॉबरी टैक्स भी कहला सकता था डे लाइट के साथ साथ, क्योंकि लाइट की ज़रूरत कम होती है, एयर की ज़रूरत होती है, ठीक है। वो इंग्लैंड की बात ही तो अलग बात है। बहरहाल इसका मतलब समझेंगे, पहले इससे हम कई चीज़ें सीख सकते हैं इस टैक्स से। <clears throat> पहली चीज़ तो सिस्टम में राजा हमेशा मूर्ख रहे हैं, ज़्यादातर राजा मूर्ख रहते हैं सिस्टम में। वो हमेशा उल्टे सीधे सी टैक्स लगाते रहेंगे, कोई चमड़े के सिक्के चला देता है, कोई कुछ कर देता है, कोई इसको मारो, कोई अभी कुछ पता नहीं अलग बगड़म टाइप के राजा होते रहते हैं। बहुत कम राजा ऐसे होते हैं जो समझदार किस्म के होते हैं सिस्टम में, ज़्यादातर उल्टी बुद्धि होते हैं। वो क्या करते हैं उन्हें खुद ही नहीं मालूम होता है, वो अजीब अजीब किस्म की चीज़ें करते हैं सिस्टम में और वो अजीब अजीब किस्म का पागलपना फैलाते हैं। मुझे तो लगता है कुछ राजा ज़्यादातर पागल होते हैं। तो इस ये भी ऐसे ही रहा होगा, इसने भी सोचा होगा क्यों ये ज़्यादा सनलाइट लेने आओ, एक टैक्स लगा दें रॉबरी टैक्स। तो एक चीज़ ये है कि सिस्टम में तुम्हें दिमाग नहीं लगाना कि सिस्टम में कौन तुम्हारे ऊपर बैठा हुआ है इस पर दिमाग ही मत लगाना। तुम्हें मालूम होना चाहिए कि उसके पास दिमाग, उसको बिना दिमाग का आदमी तुम्हारे ऊपर बैठा दिया गया है, ये तय बात मान लो, क्योंकि ये ये फैक्ट है इस चीज़ का, ठीक है। क्योंकि अगर तुमने उसके ऊपर दिमाग लगाया कि वो आ, कुछ अच्छा करेगा तुम्हारे लिए तो तुम बेवकूफ़ हो, वो कुछ नहीं करेगा। मैं तुम्हें पहले बता देता हूँ, जो राजा बैठा होता है उसके बाद दिमाग ही नहीं होता है, वो बिना दिमाग का राजा होता है। ये तुम इतिहास पूरा उठा के देख लो आगे से पीछे तक, <clears throat> चाहे वो इजिप्ट की रानी हो, चाहे वो कोई हो, चाहे वो कोई कहीं के भी राजा रहे हो किसी भी देश के, वो बिना दिमाग के होते हैं। तो इससे एक चीज़ तो सीखने को मिलती है कि सिस्टम में हमें दिमाग नहीं लगाना, ये Day light robbery tax है, ठीक है। हम सिस्टम में दिमाग अपना नहीं लगाएंगे, क्यों? क्योंकि सिस्टम हमेशा वो काम करता है जो हम आम आदमी के उल्टा होता है, इसलिए हम सोचते हैं कि ऐसा ही होना चाहिए था, लेकिन वो ऐसा नहीं होकर के वैसा हो जाता है। तो इसलिए हम सिस्टम में दिमाग नहीं लगाएंगे। एक चीज़ इससे हमें एक सीख मिलती है इस Day light robbery tax से, ठीक है, कि सिस्टम में क्या हो रहा है ये होने दो, ये पता नहीं क्या हो रहा है, इसको कोई संभाल नहीं सकता और यहाँ पे कोई चीज़ समझ में आती नहीं यहाँ क्या हो रहा है। <clears throat> दूसरा, ये Day light robbery tax से हम क्या समझ सकते हैं? देखो, एक तो बात हो गई राजा की, दूसरा ये है, दूसरा इससे ये बात समझ में आती है कि ये जो भी कुछ बनाया गया है, <clears throat> ठीक है, जितनी भी पृथ्वी है या जितनी भी चीज़ें हैं, इन सब का कोई मतलब नहीं है। They are insignificant to the owner ठीक है, ये जो भी इसको ओन करता है तो there must be a permanent owner जिसे भगवान हम कहते हैं, मान लिया जाए, और या कोई परमानेंट ओनर है या नेचर इसका परमानेंट ओनर हो सकता है कि नई नई चीज़ें बनाते रहे, उसके लिए ये चीज़ मायने नहीं रखती कि यहाँ कितने लोग मर रहे हैं, यहाँ कितने लोग जी रहे हैं। अब तुम आजकल का सिनारियो ले लो, इतने लोग मर रहे हैं, कोई मतलब नहीं है, लोग पता नहीं प्रार्थनाएं कर रहे हैं, कोई नहीं सुनता, भगवान से कोई मतलब नहीं, <clears throat> because we are insignificant to him. हम परमेश्वर के लिए इनसिग्निफिकेंट हैं जब तक कि हम कुछ खास ना हो, ठीक है। हमारी कोई बखत नहीं है, मैं तुम्हें सीधी बताता हूँ, और उसे कोई मतलब भी नहीं है, ना वो हमसे सुनता है। उसने सिस्टम बनाया, वो सिस्टम में है भी, लेकिन वो सिस्टम की कोई बात जुड़ा हुआ नहीं है। वो सिस्टम में होते हुए भी सिस्टम में नहीं है, क्योंकि वो इतनी <clears throat> अगर कोई रो रहा है, कोई मर रहा है, दुखी हो रहा है, तो अगर भगवान उससे इफेक्ट हो जाता है तो उसे ठीक कर देता, लेकिन उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसका मतलब वो उस सिस्टम पे, चीज़ पे नहीं रहता। मान लो कोई अस्पताल में पड़ा है, कोई छोटा बच्चा या यंग, एक यंग आदमी जो अभी बीस साल का है और उसे कोरोना हो गया, वो मर रहा है, तो वो उसको बड़े दुख की बात है कि अभी उसकी उम्र भी नहीं हुई है। मान लो कोई बूढ़ा आदमी मर रहा हो तो उतने दुख की बात नहीं है, लेकिन अगर एक जवान आदमी मर रहा है तो ये विचार किया जाएगा कि उसको दुख हो रहा है, लेकिन परमेश्वर को इससे कोई मतलब नहीं है। घर वाले रोते रहे, चाहे बिलखते रहे, चाहे सभी लोग रो रहे हैं, लेकिन उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तो इसका मतलब जो सिस्टम में जो चलाने वाला है उसे कोई मतलब नहीं है। इसका मतलब ये सब चीज़ें या तो इसका पीछे क्या रहस्य है, ये, ये तो इसको बिल्कुल अंदर जाके समझा जा सकता है, ठीक है, कि मरना जीना भी एक किस्म का खेल ही है। या तो ये बिल्कुल एक जैसे तुमने कठपुतली में चाबी भरी और चला दिया, थोड़ी देर चली नहीं ख़त्म, तो वो, वो कोई ज़्यादा मतलब तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए नहीं रखती है। ओके, it's almost insignificant. तो ऐसे ही कुछ ये सिस्टम भी है। परमेश्वर को मतलब ही नहीं है कि यहाँ पे क्या हो रहा है और यहाँ क्या कितनी बड़ी प्रॉपर्टी बना ली किसने, किसने क्या किया, किसने किसको लूट लिया, कोई मतलब नहीं। वो तुम अपना ही जानो, इंडिविजुअली चलता रहता है वो सिस्टम, ठीक है। तो इस प्रकार से <clears throat> ये अजीब अजीब किस्म के टैक्स लगाना, या अजीब अजीब किस्म की बातें करना, या सिस्टम में अजीब अजीब किस्म के राजा हो जाना, और सिस्टम में जैसे मान लो कोई बहुत सुंदर राज्य था, बहुत अमीर राज्य, ठीक है, तुम देखोगे इतिहास में ऐसा भी हुआ है, बहुत अमीर समृद्ध प्रोस्पेरिटी, प्रोस्पेरिटी थी और बहुत राज, बढ़िया राजा मतलब राज्य था, और वहाँ पर एक राजा का जो पुत्र था वो शराबी था और वो पता नहीं जुआरी था, और उसने वो पूरा राज्य नष्ट कर दिया। तो तुम्हें ऐसे हज़ारों सैकड़ों एग्जाम्पल मिल जाएंगे। तो इसका मतलब इस पूरे सिस्टम की कोई बखत ही नहीं है। इसका मतलब ये एक इनसिग्निफिकेंट चीज़ है, इसका मतलब ये एक बहुत ही छोटी चीज़ है। ये पूरी पृथ्वी को अगर हम ले लें तो ये ओमनीपोटेंट जो भगवान है उसके सामने ये बहुत छोटी है और इसके कोई मतलब नहीं है। इसके होने ना होने से मुझे लगता है कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मनुष्य भी अभी आए हैं इस संसार में, ज़्यादा दिन मनुष्यों को आए हुए नहीं, पहले जीव जंतु रहते थे, पहले डायनासोर भी रहते थे, वो सब खत्म हो गए, पता नहीं इस सिस्टम में कुछ और हो रहा है। तो ये चीज़ें हमें ये सोचने पे मजबूर करती हैं कि ये सिस्टम इनसिग्निफिकेंट है, ठीक है, और यहाँ ऐसी मूर्खतापूर्ण चीज़ें होती रहेंगी।
तो मुझे उम्मीद है तुम कुछ कुछ मेरी बात का मतलब समझे होगे और तुम उम्मीद है कि तुम कुछ कोशिश करोगे, ठीक है, समझने की। <clears throat> चलो thank you.